Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक short note Tatya Tope पर। जो Tatya Tope थे वो एक बहुत ही वेलिएंट सोल्जर, मतलब कि बहुत ही बहादुर सोल्जर थे 1857 के स्ट्रगल में। और जो Tatya Tope थे उनकी लॉयल्टी पेशवा फैमिली के साथ थी। लॉयल्टी मतलब कि वो पेशवा फैमिली के वफादार थे। जो Tatya Tope हैं, पेट्रियोटिज्म मतलब कि उनको अपने देश से बहुत प्रेम था। करेज मतलब वो बहुत ही साहसी थे, बहुत ही हिम्मत वाले थे। स्ट्रेटजिक स्किल्स मतलब कि उनकी स्ट्रेटजीज बहुत ही अच्छी होती थी। जैसे अगर किसी वॉर में या युद्ध में जाना है और वो कुछ कंडीशंस प्रिडिक्ट करके जाते थे, पहले से सोच के जाते थे कि कैसी कंडीशंस होंगी तो हमको क्या करना है। अगर वैसी कंडीशंस नहीं भी होती थी तो वो ऑन द स्पॉट वहाँ पे स्ट्रेटजीज और प्लान कर लेते थे, तो उसको स्ट्रेटजिक स्किल्स बोला गया है। मिलिट्री अक्यूमन मतलब कि उनकी मिलिट्री बहुत ही अच्छी थी, उनके सोल्जर्स बहुत ही अच्छे थे। Perseverance in the absence of resources मतलब कि जो Tatya Tope थे उनके पास अगर हथियारों की कमी भी थी, रिसोर्सेज मतलब कि युद्ध के लिए जिन भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो सब रिसोर्स में आता है, जैसे कि हथियार वगैरह हो गए, तो उन चीज़ों की कमी में भी वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते थे। अगर उनके पास कुछ नहीं भी है तो उनको पता होता था कि क्या करना है, कैसे करना है, तो उसको perseverance in the absence of resources बोला गया है। परजर्वरेंस यानी कि अपनी सुरक्षा के लिए बोला गया है कि वो अपने आप को कैसे भी बचा लेते थे। फियरलेसनेस यानी कि उनको किसी से भी डर नहीं लगता था। और गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स, टैक्टिक्स मतलब कि कौन सी टेक्निक्स एंड ट्रिक्स उन्होंने यूज़ की थी किसी भी वॉर के लिए। यहाँ पे गुरिल्ला वॉरफेयर का मतलब है एक वॉर का नाम है ये, जिसमें उन्होंने बहुत ही अच्छी टैक्टिक्स को यूज़ किया था, बहुत ही अच्छी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स से उस युद्ध को बहुत ही ब्रेवली फाइट किया था। तो ये सारी जो क्वालिटीज़ हैं उन वजह से Tatya Tope को आज भी याद किया जाता है। जो नाना साहेब की पेशवा मिलिट्री कैंपेन थी, कैंपेन मतलब कि मिलिट्री में जो भी लोग होते हैं उनको कैसे गाइड करना है, क्या बताना है, क्या सिखाना है, उसकी पूरी जिम्मेदारी Tatya Tope के शोल्डर्स पर ही थी, मतलब उनके कंधों पर ही थी। इंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब कि पूरी तरह से जो जिम्मेदारी थी वो Tatya Tope पर ही थी। जो Tatya Tope थे उन्होंने बहुत ही मेजर रोल मतलब कि मुख्य रोल निभाया था ग्वालियर को अक्वायर करने में, मतलब कि ग्वालियर को अपने कब्जे में लेने में उन्होंने झांसी की क्वीन रानी लक्ष्मीबाई की हेल्प की थी। और इसके बारे में हम आपको पिछले वीडियो में रानी लक्ष्मीबाई वाले short note में ऑलरेडी बता चुके हैं। तो रानी लक्ष्मीबाई की डेथ के बाद जो Tatya Tope थे उन्होंने अपने आप को गुरिल्ला वॉरफेयर, जिसमें उन्होंने बहुत ही smart techniques and tricks use की थी, उसमें अपने आप को व्यस्त रखा और ब्रिटिश आर्मी को सेंट्रल इंडिया और बुंदेलखंड में चैलेंज किया। मतलब कि अपने साथ युद्ध लड़ने के लिए सेंट्रल इंडिया और बुंदेलखंड दोनों जगह पे उनको चैलेंज किया। तो जब ब्रिटिश आर्मी और Tatya Tope के बीच में युद्ध चल रहा था तो युद्ध के दौरान जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने Tatya Tope को अरेस्ट कर लिया डिसीट और बिट्रेयल से, मतलब कि उनको धोखा दिया और उनके साथ विश्वासघात किया, जिससे उन्होंने Tatya Tope को अरेस्ट कर लिया। उसके बाद जो Tatya Tope थे वो जंगल ऑफ आरोन, जो कि डिस्ट्रिक्ट गुना में है, वो वहाँ पे कॉट मतलब कि पकड़े गए और उनको फांसी पे लटका दिया गया। हैंग्ड मतलब कि फांसी पे लटकाना, उनको फांसी पे लटका दिया गया शिवपुरी में 18 अप्रैल 1859 को। I hope students आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, thank you.